असलालेकूम आज हम मनाएंगे वटर चिकन और तबा तंदूरी रोटी बहुत ही टेस्टी बनता है बहुत ही अच्छा कॉंबिनेशन है दोनों का और इदम रेस्टोरेंट स्टाइल बनके तयार होगा आप इसको जरूर ट्राय करिएगा उसके लिए मैंने लिए है 500 ग्राम चिकन को हम करेंगे मैरिनेट वन टी स्पून नमक एट कर देंगे वन टी स्पून नाल मिर्च का पॉडर एट कर देंगे और कौटर टी स्पून काली मिर्च का पॉडर एट करेंगे बताब वन फोर टी स्पून का पॉडर है ये और हाफ टी स्पून जीरे का पॉडर एट क और हाफ टीस्पून एलाईची का पाउडर वो हम इसके अंदर एड़ करने के बाद आप इसके अंदर थोड़ा सा फुट कलर भी डाल सकते हैं आपकी मर्जी आप इसको एड़ करना चाहें तो करने नहीं तो इसको स्कीफ कर दे अग फुट कलर डालने से एक अच्छा कलर आ बस इतना ही है अच्छा हम इसको मेरिनीट करके आदे घंटे के लिए रख देंगे उससे हमारा चिकन बहुत अच्छा जूसी जूसी बनेगा और अच्छी तना से मेरिनीट भी हो जाएगा अब हम तंदूरी रोटी का डो बना लेंगे मैंने दो कप के इतना मैदा लिया है मैदा के अंदर मैंने वन टेबल स्पून बेकिंग पॉर्डर डाला है और कौटर टी स्पून बेकिंग सोडा एट किया है अब हम इसको डो बनाएंगे दूद के साथ में ही मैंने गुन गुना दूद लिया है एक अप के इतना अब दूद के अंदर हम एट करेंगे वन टी से मिक्स कर लेंगे मिक्स करने के बाद अब हमने इसी दूद जो हमने ये तयार किया है हम इसी से इसका डो बना लेंगे थोड़ा थोड़ा इसके अंदर एट करते रहें और अच्छी तरहां से इसका एक डो बना लें जब ये डो बनके तयार हो चुका है देखिए अब हम इस चिकन के पीसिस को fry कर लेंगे अब भी हमने flame को रखना है high fry करने के time पर हमने flame को high रखना है जब हम 1-2 minute high flame पर कर लेंगे फिर हम flame को कर देंगे slow 4-5 minute के लिए 5 minute के बाद में हम lid को open करेंगे ये देखिए चिकन बहुत अच्छी तरहां से half tender हो चुकी है अब हम इसको फुल फ्लेम पर अच्छी तरहां से सुका लेंगे मतलब इसके अंदर एक grill marks आने तग हम इसको fry कर लेंगे ये देखे अच्छे से grill marks आ चुके हैं अब हम पैन के अंदर add करेंगे टू टेबल स्पून के उतना बटर ये मैंने तीन मीडियम साइस की प्याज लीती इसको मोटा मोटा सा कट कर लिया है वो हम इसके अंदर add कर देंगे और बारा से पंदरा काजू लिये थे ये भी हम इसके अंदर add कर देंगे ये मैंने दो large size के टमाटर लिये थे उसको भी हमने इसके अंदर add कर देना है और तीन हरी मिर्स ली है वो भी इसके अंदर add कर देना है हम इन सारी चीजों को एक से दो मिनिट के लिए फुल फ्लेम पर अच्छी तरहां से fry करेंगे अच्छा जब यह ठंडा हो जागा तब हम इसको mix जार के अंदर डालके पीस लेंगे अब उसी पैन के अंदर हमने दो टेबल स्पून बटर add किया है और दो टेबल स्पून ऑइल add किया है उसको अच्छी तरहां से fry कर लेंगे जब तक उसकी रोई स्मेल नहीं निकल जाती वन टी स्पून कश्मीरी लाल मिर्च एट करेंगे कश्मीरी लाल मिर्च से बहुत अच्छा कलर आजाएगा आपकी बटर चिकन में और वन टेबल स्पून धन्य का पौडर हाफ टी स्पून जीरे का पौडर थोड़ा सा नमक एट करेंगे क्योंकि हमें मसाले में भी नमक चाहिए इस तरह से हम इस मसाले को अच्छी तरह से भून लेंगे भूनने के बाद ये जो हमने प्यास ट्रमाटर काजू हरी मिर्च का पेस्ट पीसा है हम इसको इसके अंदर एट कर देंगे इसको हमने अच्छी दरहां से फ्राय कल लेना है बतलब दो मिर्च फुल फ्रेम पर इसको फ्राय करेंगे इसी मिक्सी की जार के अंदर ड्राल के हमने हाफ कप कितना पानी एड़ कर दिया है इसके अंदर और हम इसके अंदर half टी स्पून गरम मसाला पौडर एड़ कर देंगे और ये मैंने half टी स्पून लाल मिर्च का पौडर लिया है मिर्च आप अपने टेस्के हिसाब से रख ले अगर आपको ज्यादा तीका नहीं चाहिए तो आप ये वाली लाल मिर्च को स्किप कर दें अब हम इसको कवर करके छोड़ देंगे कम से कम 10 मिनिट के लिए 10 मिनिट में मसाला बहुत अच्छी तरहां से भुन जाएगा और आप बीच बीच में इसको चलाते रहें एक से दो बार मसाला देखी भुन चुका है अब हम इसके अंदर एट कर देंगे ये जो हमने चिकन फ्राय की है हम इसको इसके अंदर एट कर देंगे इसको अच्छी तरहां से मिक्स कर लें मिक्स करने के बाद हम इसको कवर करके छोड़ देंगे 5 मिनिट के लिए 5 मिनिट में ये जो मसाला और चिकन है वो एक दूसरे से अच्छी तरहां से कोटिंग हो जाएगी मतलब चिकन के अंदर भी अच्छी तना से इसका मसाले का जूसिस चला जागा तब तक हम इसको पका लेंगे अब मैंने ये 1 टीज़ पून के टूसरी मेती ली है वो भी इसके अंदर एड़ कर दी है अब इसके बाद में हम इसके अंदर एड़ करेंगे फ्रेश क्रीम ये मैंने हाफ कफ के इतनी फ्रेश क्रीम ली है इसको जरूर डालिएगा बहुत अच्छी बटर चिकन आपकी बनके तयार हो जाएगी एक दम रेस्टोरेंट स्टैल बनीगी आप एक बार ट्राय करेंगे त इसको गानिश कर लेंगे अब हम इसको एक से दो मिनिट पका लेंगे पकाने के बाद हम फ्लेम को कर देंगे ओफ अब हम जब तक अपने तंदूरी रोटी बना लेते हैं ये देखिए डो को हो चुगा था आदा गंड़ा अब हम इसको अच्छी तरह से एक से दो हाथ लग अब हम इसके उपर लगाएंगे कलोंजी लगा देंगे और हम इसको ओपर लगा देंगे थोड़ा सा हरजनिया उससे एक अच्छा लूग को आ जाएगो और खाने में भी अच्छी लगती है तब अगर हम हो चुका है अब हम तबे के ऊपर थोड़ा सा पानी चीटा के बाद हम इसको रोटी को डाल देंगे अच्छा फ्लेम को हमें एक मिट के लिए फुल लखना है फिर हमें फ्लेम को कर देना है मीडियम अच्छा एक बाद और अगर आपकी रोटी सेखने के टैम पे तवे से गिर जाती है तो परेशान ना हो आप उसको चिम्टे से से शेक है ना आप उस तरह से भी सेख सकते हो यह देखिए कुछ इस तरह से तवा रोटी बनके तयार हो जाएगी और मेरी वीडियो पसंद आएगे तो प्लीज लाइक शेर सब्सक्राइब करें अल्ला आफीस